जहारखंड हाई कोट में सहाय का चारिय नुक्ती में पारा सीच्छकों को पच्चास परतिसत आरच्छन देने के खिलाब एक अन्य आचिका दाखिन की गई है चीफ जस्टीस संजे कुमार मिस्रा वजस्टीस आनंद सेन की खंड पीठ में इस मामलेवे आंसिक सुनवाई गी इसके बाद अदालत ने सरकार जहारखंड सिच्छा परियोजना और जेसे सी को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है अदालत ने उनुत ओक्त आचिका को पूर्व में बियारपी सी आरपी की ओर से दाखिल आचिका के साथ संबंध करने को कहा है इस मामले की अगली सुनवाई 28 नॉमबर 2023 को होगी इस संबंध में सिच्छिका गवीना वर्नवाल एवं अन्य ने दाखिल की है आचिका में कहा गया है कि जारखन सरकार के सहायक अचारिय नुक्ती के लिए वर्स 2023 में बनाई गया ही नियमावली गलत है नियमावली में 50% पारा सिच्छकों को आरच्छन देना उचित नहीं है वर्स 2022 में बनी नियमावली में सिच्छा विभाग में सम्विदा पर कार्य करने वाले को भी 50 परतिसत आरचन देने का लाब दिया गया था जिसे नई नियमावली में हटा दिया गया बता दे कि पूर्व में इस तरह की एक आचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोट ने सहायक अचारिय नियुक्ति परिच्छा के विग्यापन पर रोक लगा दिये सिविल जज की नियुक्ति के लिए अब 35 वर्ष से अधिक उम्र वाले भी दे सकेंगे आवेदन जारकन हाई कोट के चीफ जस्टीस संजय कुमार मिस्रा वा जस्टीस आनंद सेन की खंट पीट में सिविल जज जुनियर डिविजन की नियुक्ति परिच्छा में उम्र में छूट देने की मांग वाली आचिका पर सुनवाई हुई है सुनवाई के बाद अदालत ने 35 वर्ष से अधिक की उम्र वालों को भी आवेदन भरने की छूट परदान की गई है अदालत ने इन अभियर्थियों की परिच्छा लेने और परिणाम परकासित करने का भी निर्देश दिया है लेकिन इनका परिणाम अदालत के अंति मादेश से परभावित होगा अदालत ने सभी को 28 सितंबर तक आवेदन जमा करने का निर्देश दिया है इस संबंद में अभिसेक कुमार एवम अन्य ने हाइकोट में आचिका दाखिल की है आचिका में कहा गया है कि राज्य में सिविल जज जुनियर डिविजन की परिच्छा वर्स 2018 में लिगए थी परिच्छ नहीं होने के कराण प्राथियों की उम्र सीमा 35 वर्स से पार हो गई है नियमा नुसार हर वर्स परिच्छ आयोजित होना चाहिए पांच वर्स बाद परिच्छ हो रही है और इस कारण उम्र सीमा में पांच वर्स की छूट मिलनी चाहिए सिविल जज नुक्ति के लिए जारी विग्यापन में उम्र का कटप डेट 2023 रखा गया है इसे घटा कर 2019 करना चाहिए ताकि अन्य अभ्यरती भी इस परिच्छा में सामिल हो सके सुनवाई के बाद अदालत ने इन अभ्यरतों को आवेदन करने का निर्देश दे दिया है